हेलो दोस्तों, ये payzapp है HDFC bank का, जो बहुत ही अच्छा है। पेटीएम के तरह से ही ये फेमस है और अच्छा वर्क करता है। अपने HDFC bank अपने कस्टमर के लिए ये स्पेशली बनाया गया है। तो आपको बता देते हैं कि अगर आप भी HDFC bank के अकाउंट यूज करते हैं तो ये payzapp ज़रूर यूज करें, क्योंकि अभी इसमें cashback अच्छा खासा मिलता है। जैसे कि यहाँ पे देखिए, मैंने एक रिचार्ज पे छः रुपया का cashback लिया था। इस तरह से cashback यहाँ पे दिखता रहता है। अलग-अलग तरह से बिल पेमेंट पे भी आप ले सकते हैं अलग-अलग पेमेंट। तो अगर आपको इलेक्ट्रिक बिल करना रहे तो इलेक्ट्रिक बिल में कर सकते हैं, लेकिन मुझे mobile recharge करना है, इसलिए मैं mobile recharge पे क्लिक करूँगा। और यहाँ पे जो मेरा फर्स्ट वाले नंबर है जियो का, वही मैं सेलेक्ट करूँगा, इसी पे मुझे रिचार्ज करना है। अब यहाँ पे जो मेरा अमाउंट है, आ, मैं कितने का करना चाहूँगा, तो वो यहाँ पे एक सौ इक्यासी रुपया का मैं ये रिचार्ज करना चाहता हूँ। इस पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे प्रोसेस ले रहा है, बहुत ही कम समय में प्रोसेस ले लेता है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा payzapp वैलेट में एक सौ इक्यासी रुपया था, इसलिए बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हो गया। अगर आपको पेमेंट मेथड चेंज करना रहे तो इस चेंज पेमेंट मेथड पे क्लिक करके आप अलग-अलग मेथड भी चूज कर सकते हैं। चूँकि मुझे payzapp वैलेट ही यूज करना है, इसलिए मैं payzapp वैलेट को सिलेक्ट किया। और दोस्तों यहाँ पे डायरेक्ट आपको पेमेंट नहीं करना है। यहाँ पे देखेंगे तो अप्लाई कूपन कोड, इस एरो पे क्लिक करना है। ये कूपन कोड पे जब क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि एक कूपन अवेलेबल है जो बीस रुपया तक का cashback आप ले सकते हैं। यहाँ पे मैं अप्लाई कर देता हूँ और यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाइड हो गया, नौ रुपया जीरो फाइव पैसा यहाँ पे अप्लाइड हो गया। यानी कि एक सौ इक्यासी रुपया का मैं रिचार्ज करूँगा तो पाँच परसेंट के हिसाब से नौ रुपया पाँच पैसा मुझे cashback मिल जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पे अप्लाई कर दिया और यहाँ पे स्वीप कर देना है। तो मैं यहाँ से स्वीप कर दिया और देख सकते हैं कि प्रोसेस जारी है और प्रोसेस यहाँ पे नहीं हुआ। दोस्तों ये इशू आ सकता है आपको भी, तो ये क्यों नहीं हुआ, तो चलिए हम आपको बता देते हैं कारण क्या है। मोर डिटेल में देखते हैं क्या ये एरर दिया है। तो यहाँ पे जो payzapp वैलेट है उसके तरफ से ये इशू है, तो वो कैसे सोल्व करें तो चलिए हम बताते हैं। यहाँ पे payzapp वैलेट में जाना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ऑनलाइन ट्रांजैक्शन के लिए enable to make payment online, मुझे ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना है ई वैलेट से, इसलिए ये डिसेबल है, इसको इनेबल कर लेना है। जैसे ही यहाँ पे इनेबल करके यहाँ पे सेव कर देना है। यहाँ पे मैं सेव कर दिया। अगर इस तरह का अगर एरर आएगा आपको रिचार्ज करते समय तो यहाँ से आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन इनेबल कर लेना है। यहाँ मैसेज भी आ गया नीचे और मैसेज भी यहाँ पे भी मुझे आ गया कि ई कॉमर्स ट्रांजैक्शन इनेबल हो गया। अब मैं बैक जाता हूँ। मुझे ये देखिए mobile recharge का मुझे फर्स्ट वाले ये ऑप्शन है। यहाँ पे मैं mobile recharge जो मेरा है ये रिचार्ज पे क्लिक करना है मुझे।
रिचार्ज पे क्लिक करके फिर यहाँ से आपको बता देता हूँ कि जो मेरा एक सौ इक्यासी रुपये का था वो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से यहाँ पे देख सकते हैं कि सिलेक्शन हो रहा है, यहाँ पे सिलेक्ट हो रहा है और यहाँ पे मेरा payzapp वैलेट ऑलरेडी सेलेक्ट है। यहाँ से आपको ध्यान देना है कि अप्लाई कूपन कोड, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कूपन अवेलेबल है, यहाँ पे अप्लाई कर देना है। और यहाँ पे देखिए अप्लाइड हो गया, जैसे उस टाइम हुआ था नौ रुपया पाँच पैसा का। और अभी यहाँ पे जब अप्लाइड हो जाएगा कैशबैक तो स्वीप करना है। यहाँ पे देख भी सकते हैं कि applied payzapp paid you will earn nine rupees five paisa cashback. यहाँ पे स्वीप कर देना है। जैसे ही स्वीप करेंगे तो यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है और ट्रांजैक्शन सक्सेसफुल यहाँ पे हो गया। और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे मैसेज भी आ गया कि you earn nine rupees zero five paisa cashback will be credit to your account wallet shortly. यहाँ पे व्यू बिल डिटेल्स पे क्लिक करके मैं देख लेता हूँ और होम पेज पे जाके मैं चेक करता हूँ कैशबैक स्टेटस अभी तक ऐड हुआ कि नहीं। मेरे जो मेन कैशबैक वाले सेक्शन होते हैं तो अभी छः रुपया यहाँ पे है, क्लिक करके देख लेता हूँ। यहाँ पे देखिए नौ रुपया जीरो पैसा ऐड हो गया और जो मेरा छः रुपया था अभी टोटल पंद्रह रुपया कैशबैक हो गया है।